आप में से कुछ लोग ऑन मोबाइल के शेयर के बारे में बहुत पूछ रहे हैं और मुझे पता है आप क्यों पूछ रहे हैं, क्योंकि ये आज सात आठ परसेंट ऊपर चला गया है। तो चलिए मैं बताऊंगा कि इसे लेना चाहिए या नहीं। देखिए, ये आज सात आठ परसेंट तो ऊपर गया है, लेकिन यहाँ पे जब आप इसका मार्केट डेप्थ देखेंगे तो बाइंग ऑर्डर एक लाख सत्तानवे हज़ार के आसपास है और जो सेलिंग ऑर्डर है वो बहुत बड़ा है। मीन्स ये थोड़ा और ऊपर जाएगा तो इसमें सेलिंग भी बहुत ज़्यादा होने वाली है, बायर से ज़्यादा इसमें सेलर्स है। ये हो गया अपना पहला पॉइंट। दूसरा दूसरा मैं इस तरह के चार्ट वाले किसी भी शेयर को डिस्कस करना पसंद नहीं करता क्योंकि ये लॉन्ग टर्म ग्रोथ नहीं देते। ये भी उन सारी कंपनीज में से एक है जो कोविड के बाद ऊपर गई थी। तो जैसा कि इसकी लॉन्ग टर्म हिस्ट्री में दिखता है कि ये बहुत ऊपर से नीचे आके गिरता है, फिर थोड़ा ऊपर जाता है, फिर नीचे गिरता है, फिर ऊपर जाता है। मीन्स ये एक साइक्लिकल स्टॉक है जिसे हम अगर बेस पे लेते हैं तो कुछ महीनों के लिए हम थोड़ा प्रॉफिट बना सकते हैं। मीन्स इससे हम swing trading कर सकते हैं। वैसे तो मैं इस तरह का शेयर लेता नहीं, लेकिन अगर मैं इस शेयर को लूंगा तो बारह पंद्रह रुपए के आसपास ही लूंगा, जहां पे इसका कोविड के टाइम का बेस बना था। अब इसकी न्यूज़ अगर देखें तो नौ दिन पहले की न्यूज़ है जिसमें इसका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ था 53.44% से दिसंबर का जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था उसमें। उसके बाद भी अगर ये आज सात आठ परसेंट ऊपर जा रहा है तो आप खुद समझिए कि इसे कौन खरीद रहे हैं। अगर हम लोग इसकी प्रॉफिट की एनुअल ग्रोथ चेक करें तो 2014, 15, 16 में तो इसमें कोई इन्वेस्टमेंट बनता ही नहीं था। अगर हम इसकी एनुअल प्रॉफिट ग्रोथ चेक करें तो 2014, 15, 16 में इसने अपने लॉसेस कम किए हैं और उसके बाद धीरे धीरे कभी नीचे कभी ऊपर करते हुए इसने थोड़ा बहुत प्रॉफिट 2021 तक दिखाया और उसके बाद से अभी तक इसमें डाउनफॉल चल रहा है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि अगर इसकी नेट सेल्स देखी जाए तो ये रेगुलर ही गिर रही है, इसमें कोई ग्रोथ नहीं है। तो जब आपकी सेल्स ही नहीं होगी तो आपको प्रॉफिट कैसे होगा? ऑन मोबाइल एक्चुअली करती क्या है, ये वैल्यू एडेड सर्विसेज देती है जैसे कि रिंगटोन्स, डिजिटल कंटेंट्स एक्सेट्रा। इसका मतलब है कि मार्केट में इसके कॉम्पिटिटर्स बहुत ज़्यादा है। प्रमोटर्स के पास 48.1% की होल्डिंग है जिसमें से कुछ भी इन्होंने प्लेज नहीं किया हुआ है। ये इकलौती ऐसी चीज़ है जो इसमें ठीक लग रही है, लेकिन आगे इनके पास फ्री कैश फ्लो कुछ भी नहीं है, तो ये उतनी बड़ी दिक्कत नहीं है क्योंकि इनके ऊपर डेट भी नहीं है। अब जो लोग पूछ रहे हैं कि इसे अभी खरीदना चाहिए या नहीं, उनके लिए ये मीडियन का चार्ट ही काफ़ी है जिसमें ये दिख रहा है कि ये अभी भी बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड है। इसमें बाइंग करें या ना करें उसके लिए सबसे पहले इसका मीडियन 25 के आसपास या उससे नीचे आना चाहिए, तब जाके हम इस शेयर में चेक करेंगे कि इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखने से पता चलता है कि इस कंपनी के शेयर को ऊपर कौन ले जा रहा है। इसको ऊपर लेके जा रही है पब्लिक। देखिए 51.3, 51.1, 51.8, 51.08 मींस प्रमोटर से ज़्यादा तो पब्लिक की होल्डिंग है, रिटेलर्स की होल्डिंग है। और मार्केट में सबसे ज़्यादा पैनिक कौन करता है? रिटेलर, हमारे आपके जैसे छोटे इन्वेस्टर्स। तो मेरा सजेशन यही होगा कि अगर आपके पास इसकी होल्डिंग है और आप इसे लॉस में नहीं बेचना चाहते तो आप इसका रेट 25 के नीचे जाने के बाद ही इसमें एवरेज अप का प्लान करें। और जो लोग इसे पहली बार बाय करना चाह रहे हैं उन्हें तो मेरा पहला सजेशन होगा कि इसे ना लें। मार्केट में बहुत अच्छी कंपनीज है तो आप अपना पैसा उसमें डालें। लेकिन अगर आपको ये बहुत पसंद है और आप swing trading करना चाहते हैं तो बारह पंद्रह रुपये के आसपास आप इसमें एक छोटा अमाउंट डाल सकते हैं जिसे आप डेढ़ सौ या पौने दो सौ के आसपास जाके बेच सकते हैं। I hope कि अब आप डिसाइड कर पाएंगे कि इस शेयर में आपको क्या करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में।